Hello friends, welcome to the Noble Profession. Myself Aastha, nursing officer kgmu। स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। ऑलरेडी मैं मैंने अपने चैनल पे UPPSC main exam के लिए दो Model Paper और साथ में ओल्ड ईयर का क्वेश्चन पेपर अपलोड किया है। जिन लोगों ने नहीं देखा वो देख सकते हैं। कमेंट बहुत सारे आ रहे थे और मैंने अपने चैनल पे बोला भी था कि मैं लगभग आठ दस Model Paper अपने चैनल पे अपलोड करूँगी, आप उसको सॉल्व करिएगा जो आपके मेन एग्ज़ाम को क्रैक करने में हेल्प करेगा। प्री एग्ज़ाम पास कर लिया तो डेफिनेटली आप मेन एग्ज़ाम में सेलेक्ट होगे। अगर आपको क्राइटेरिया पता है कि एग्ज़ाम को कैसे लिखना है, ये भी मैंने वीडियो में डाल रखा है और क्वेश्चन पेपर, Model Paper भी बना के डाल रखा है। ये Model Paper आपको डायरेक्ट एग्ज़ाम में हिट करने के लिए, क्रैक करने में बहुत हेल्प करेगी। तो इस Model Paper को फिर से देखिए। अगर और भी टाइम मिलेगा, इलेक्शन की वजह से एग्ज़ाम अभी बहुत डिले है, और भी टाइम मिलेगा तो मैं और भी क्वेश्चन पेपर आपके लिए लेके आऊँगी जिसको आप सॉल्व करिए। मार्केट से आप परचेस करिए UPPSC वाली कॉपी और उस कॉपी पे आप लिखिए, प्रैक्टिस करिए कि कम समय में कैसे आप अच्छे से अच्छे कंटेंट्स को लिख सकते हैं अपने मेन एग्ज़ाम में। जब आप दो एग्ज़ाम पास करके सिलेक्शन पाओगे ना तो अपने आप में हमेशा के लिए प्राउड फील फील करोगे कि आपने यूपी के सर्वश्रेष्ठ एग्ज़ाम को पास किया है और अपना सिलेक्शन लिया है। ये क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं। ऑलरेडी मैंने अपने चैनल में बताया है कि क्वेश्चन पेपर जो होगा वो दो पार्ट में डिवाइड होगा, ए और बी, खंड अ और खंड ब में डिवाइड होगा। पहले वाले सेशन में आपको पाँच शॉर्ट क्वेश्चन आएँगे और पांचों के पाँचों क्वेश्चन आपको करना होगा। 85 मार्क्स का पेपर होगा, रिटन एग्जाम होगा 85 मार्क्स का। उसमें पहले पार्ट में आपको पाँच शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे और दूसरे पार्ट में आपको छः क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें से चार क्वेश्चन आपको करने होंगे। यानी कि पहले पार्ट में आपको पाँच क्वेश्चन मिलेंगे और पाँच में से आपको कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं करना है, सारे क्वेश्चन आपको पहले पार्ट में करने हैं। और दूसरा वाला जो होगा वो छः लॉन्ग क्वेश्चन होगा और जिसमें से आपको चार क्वेश्चन करने होंगे। तो अब मैं यहाँ पे नए नए क्वेश्चन इसमें ऐड करके ले आई हूँ। मेनली जो सब्जेक्ट पूछा गया था प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में, जो मेल वाला एग्जाम हुआ था, उसमें जो है आप सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट में आप इंटरेस्ट नहीं लेते हो उन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे गए थे। सोशियोलॉजी से क्वेश्चन पूछे गए थे, कम्युनिटी से पूछे गए थे, माइक्रोबायोलॉजी और आपके एनाटॉमी फिजियोलॉजी से related, disease condition, medical surgical से रिलेटेड भी क्वेश्चन आए हुए थे। तो उन सारे को रिलेट करके मैंने बनाया। कोई भी क्वेश्चन डायरेक्ट आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो आपके मेन एग्जाम में वही आ जाए, हाँ, लेकिन आपको एक आइडिया होगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, हिंदी में भी क्वेश्चन आएगा, इंग्लिश में भी आएगा। अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हैं तो हिंदी में लिखिए, इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो इंग्लिश में लिखिए। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है उसका आंसर आपको क्लियर होना चाहिए। एग्जामिनर सिर्फ आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड देखना चाहता है और आप कैसे मतलब कंटेंट लिख रहे हैं, ये सारी चीज़ें भी नोटिस कर सकता है एग्जामिनर।
ये सारी चीज़ें भी देखी जाएगी। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक है, ग्रामीण समुदाय क्या होता है। ये आपके सोशियोलॉजी से क्वेश्चन है और मेन एग्जाम में भी सोशियोलॉजी से क्वेश्चन पूछे गए थे। ग्रामीण समुदाय क्या होता है और ग्रामीण और शहरी समुदाय में अंतर क्या होता है। सामाजिक समूहों के वर्गीकरण से आप क्या समझते हैं। सोशल स्ट्रैटिफिकेशन का क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था, तो यहाँ पे एक ग्रुप का क्वेश्चन देख सकते हैं। क्लासिफिकेशन बचाई बताइए सोशल ग्रुप्स के। घाव भरने के प्रभावित कारकों की व्याख्या करें। Explain the factors influencing wound healing. ऐसे ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो आपके आ, कहीं पे अगर वुंड हुआ है तो उसको हीलिंग में कौन कौन से कारक हैं जो हेल्प भी करते हैं और साथ में कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो उसको डिले करते हैं हीलिंग में, तो ये चीज़ें बतानी है। द्रव और इलेक्ट्रिक असंतुलन के जोखिम के क्या कारण हो सकते हैं, ये आपको बताना है। यानी कि what are the risk factors of fluid and electrolyte imbalance, ये आपको बताना है। तीव्र टॉन्सिलाइटिस क्या है, ये मेडिकल सर्जिकल से या फिर मैं कहूँ डिजीज़ कंडीशन उठा के क्वेश्चन आया है कि तीव्र टॉन्सिलाइटिस क्या होता है, प्रकार और नैदानिक विशेषताओं का वर्णन करें। हो गए आपके खंड अ या फिर सेक्शन ए में पाँच क्वेश्चन जो आएंगे उसमें से आपको सिर्फ पाँच क्वेश्चन मिलेंगे और कंपलसरी आपको पाँचों के पाँचों क्वेश्चन को करना। सेक्शन बी में आपके लिए ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम से एक क्वेश्चन पूछा गया है कि define respiration, draw the label diagram of lungs and mechani explain the mechanism of respiration. पिछले वाले एग्ज़ाम में किडनी से रिलेटेड पूछा गया था, किडनी का डायग्राम बनाना था और उसके बारे में एक्सप्लेन करना था। यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है डिफाइन करना है, साथ में आपको डायग्राम बनाना है, लंग्स का एक्सप्लेन करना है, रेस्पिरेशन के मैकेनिज्म को। यहाँ पे आपका सोशियोलॉजी सॉरी साइकोलॉजी से क्वेश्चन पूछा गया है, व्यवहार को परिभाषित करें, स्वस्थ व्यवहार और रोग व्यवहार का वर्णन करें, हेल्दी और जो अनहेल्दी या फिर डिजीज़ बिहेवियर होता है उसको एक्सप्लेन करना है। किसी व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करने वाले क्या क्या कारक हो सकते हैं, अगर किसी का बिहेवियर चेंज हो रहा है तो किस रीज़न से होगा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। विभिन्न प्रकार के संबंध क्या होते हैं या आपको रिलेशनशिप के बारे में बताना है। फिर उसके बाद से व्यावसायिक और सामाजिक संबंधों के बीच में अंतर लिखिए, चिकित्सकीय संबंध के विभिन्न घटकों को संक्षेप में व्याख्या करें। तो ये आपका एक और बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे होने वाला है। और गायनी और आपसे भी क्वेश्चन पिछली बार पूछे गए थे, तो आप जो बेसिक सब्जेक्ट्स है उसको तो ध्यान दीजिए, क्योंकि जो अगर आप ऑप्शनल एग्जाम देते हैं, जैसे आप अगर तैयारी कर रहे हो kgmu, नॉर्सेट और UPPSC प्री के लिए भी आपने अगर ऑप्शनल क्वेश्चन पढ़े होंगे तो उन सबको पढ़िए, उन सब सब्जेक्ट को टच करिए और साथ में ऐसे सब्जेक्ट को टच करिए जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, जो सोशियोलॉजी है, एडमिनिस्ट्रेशन है और साइकोलॉजी है, और ये सारे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं UPPSC में, तो उस पर भी आप ध्यान दीजिए। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको थियरी की बुक पढ़नी है। थियरी की बुक में ऑलरेडी मैंने बताया था कि जो आपके जीएनएम के बुक्स होते हैं, बीएससी नर्सिंग के बुक होते हैं, या फिर आप अगर सॉल्व पेपर है आपके पास जीएनएम का तो पूरा सॉल्व पेपर सारे सब्जेक्ट का पढ़िए। बीएससी नर्सिंग का अगर सॉल्व पेपर है तो आप उसको पढ़िए, उसको पढ़ने से आपको पूरे के पूरे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। सिर्फ अगर आपने सॉल्व पेपर पढ़ लिया तो कहीं ना कहीं UPPSC मेन एग्ज़ाम आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा क्रैक करना। उसके क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे। और ऑप्शनल क्वेश्चन पढ़ने से आप मेन एग्ज़ाम में नहीं उतना अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे, क्योंकि आपको कंटेंट की ज़रूरत होगी और कम शब्दों में आप कैसे पूरे क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे इस बात पे भी ध्यान देना होगा। तो जो लोग मुझसे पूछ रहे थे कि मैम कौन सी बुक से पढ़ें, तो बेसिक बुक आप अपनी पढ़िए पढ़िए, तैयारी वाली बुक इसमें थोड़ी सफिशिएंट नहीं होगी। बाकी अगर आपके पास सॉल्व पेपर्स हैं तो वो पढ़िए, या फिर आपके पास थियरी की बुक है अच्छे अच्छे राइटर्स की तो उसको एक बार सुपरफिशियली पढ़िए, तो शायद इस एग्ज़ाम में अच्छा से अच्छा आप नंबर गेन करें, सिलेक्शन पाएँ, इवन आपकी रैंक भी अच्छी जाएगी अगर आप अच्छे से इसमें लिख सकते हैं। लिखने का तरीका भी मैंने अपने चैनल के वीडियो में डाला हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। पाँच नंबर पाँच नंबर क्वेश्चन है, प्राकृतिक आपदाएँ क्या होती है। तो नेचुरल कैलेमिटीज़ के बारे में बताना है, मानव निर्मित आपदाएँ क्या क्या हैं, ऐसी आपदाओं से निपटने के लिए समुदाय के पास क्या संसाधन उपलब्ध हैं, ऐसी स्थिति में समुदाय की स्वास्थ्य आवश्यकताओं के प्रभावी प्रबंधन में नर्स की क्या भूमिका है। मार्केट में भी बहुत सारे बुक आ गए हैं UPPSC main exam nursing officer के लिए, तो आप एक बार मार्केट में जाइए, वहाँ पे आपको मेन एग्ज़ाम के लिए बहुत सारे मॉडल क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हैं। अगर आपको मिलता है तो आप ज़रूर परचेज़ करें, और उसके साथ साथ आपको एक नोटबुक लीजिए जिससे UPPSC में लिखने में ईजी हो, मतलब आपको बना बनाया नोटबुक अवेलेबल है मार्केट में कि कैसे UPPSC मेन एग्ज़ाम में लिखना है, तो वो आप परचेज़ करिए और उसी नोटबुक पे आप लिख लिख के प्रैक्टिस करिए ताकि मेन एग्ज़ाम में कम से कम समय में आप अपने एग्ज़ाम को क्रैक कर लें। नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किन्हीं तीन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मतलब आपके पास कई सारे क्वेश्चंस होंगे, छोटे छोटे हेडिंग दिए गए होंगे और उसके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको लिखना होगा। तो यहाँ पे भी थोड़े थोड़े चीज़ें लिखी गई हैं, आपको इनके बारे में बताना है, जैसे कि कपाल तंत्रिकाएँ, cranial nerves, physiology of respiration, synovial joint क्या होता है, हीमोग्लोबिन क्या होता है, सेरेब्रम क्या होता है। तो टर्मिनोलॉजी आपसे पूछा जा सकता है और उसके भी आपको मार्क्स मिलेंगे। तो 85 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है, तो आप अपना टारगेट बना के चलिए कि कम से कम 50 प्लस मार्क्स आपको लेके आना है। उसी हिसाब से आप अपनी प्रैक्टिस बना लीजिए, अपनी हैंड राइटिंग पे ध्यान दीजिए और कंटेंट कैसे लिखना है उसको सोच सोच के ये सारी चीज़ों पे ध्यान दीजिए, तो मेन एग्ज़ाम आपके लिए ईजी होगा क्रैक करना। तो ये एक और क्वेश्चन पेपर मैंने अपलोड किया है, आपको ये क्वेश्चन पेपर कैसा लग रहा है ये कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर नेक्स्ट Model Paper आपको चाहिए तो वो भी कमेंट सेक्शन में बताएं, और भी अगर कोई डाउट है तो मैं कमेंट सेक्शन में पूरा कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye.